जूझ शीर्षक के औचित्य पर विचार करते हुए स्पष्ट करें कि क्या यह शीर्षक कथानायक की किसी केंद्रीय चारित्रिक विशेषता को उजागर करता है। यानी कि हमें जूझ के शीर्षक का औचित्य बताना है कि जो कहानी का नाम रखा है जूझ, क्या वह उचित है या नहीं है। तो पाठ का शीर्षक किसी भी रचना के मुख्य भाव को व्यक्त करता है। किसी भी रचना के कैसे भाव को व्यक्त करता है? मुख्य भाव को व्यक्त करता है। जूझ का अर्थ है संघर्ष। इसमें कथानायक आनंद ने पाठशाला जाने के लिए संघर्ष किया। किसके लिए संघर्ष किया? पाठशाला जाने के लिए संघर्ष उसने किया। आनंद के पिता ने उसे स्कूल जाने से मना कर दिया था, यानी कि उसे स्कूल भेजने से मना कर दिया था, लेकिन उसकी पढ़ने की कैसी इच्छा थी? तीव्र इच्छा थी। वह पढ़ना चाहता था और उसके पिताजी उसे मना किया करते थे। और तीव्र इच्छा ने उसे जीवन का एक उद्देश्य दे दिया। उसने विद्यालय जाने के लिए पिता की जो शर्तें मानी थी उनका पालन किया। वह विद्यालय जाने से पहले बस्ता लेकर के खेतों में पानी देता और ढोर चराने भी जाता। ढोर यानी जानवर जो उसके पशु थे। उसके पिता ने उसका पाठशाला जाना बंद करवा दिया था, स्कूल जाना बंद करवा दिया था, लेकिन फिर भी वह हिम्मत नहीं हारता है और पूरे आत्मविश्वास के साथ योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ता है और सफल भी होता है। आनंदा ने मास्टर सौंदलेकर से प्रभावित होकर काव्य में रुचि लेना शुरू कर दिया, प्रारंभ कर दिया। इससे उसमें पढ़ने की लालसा, वचनबद्धता, आत्मविश्वास, कर्मठता और कविता के प्रति झुकाव आदि चारित्रिक विशेषताएं देखने को हमें मिलती हैं। चरित्र की विशेषताएं हमें देखने को मिलती हैं। तो जूझ जो है, जूझ का मीनिंग ही होता है संघर्ष करना। तो यहाँ पर उससे हमें ये पता चल रहा है कि किस तरह से उसने पढ़ाई के लिए यहाँ पर जूझ की है और पिता से संघर्ष भी किया है, जीवन से संघर्ष भी किया है। तो यहाँ पर स्पष्ट है कि यह शीर्षक अपने उसके चरित्र को बताता है, जो नायक है कहानी का उसके चरित्र को बताता है। Thank you for watching.